पटना से सटे हुए मुंगेर लोकसभा बिहार की हॉट सीट में से एक बन गई है। यहां इस बार मुकाबला भले ही जदयू के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राजीव रंजन सिंह उर्फ ललन सिंह और बाहुबली अशोक महतो की पत्नी कुमारी अनीता से है, लेकिन जेल से रिहा होने के बाद बाहुबली Anant singh टीवी और सोशल मीडिया पर छाए हुए हैं। हर तरफ उनके बयान और वीडियो देखने को मिल रहे हैं। जेल से आने के बाद Anant singh कई बार बयान दे चुके हैं कि वह चाहे कुछ भी हो जाए नीतीश कुमार और ललन सिंह के साथ रहेंगे। Anant singh भूमिहार समाज से आते हैं, ऐसे में Anant singh का बाहर आना भूमिहार समाज के लिए एक अच्छा संकेत भी माना जा रहा है। भाजपा और जदयू के लिए इसे मास्टर स्ट्रोक की तरह देखा जा रहा है। आपको बता दें कि इसी लोकसभा से Anant singh की पत्नी नीलम देवी ने 2019 में कांग्रेस की टिकट पर मुंगेर से लोकसभा का चुनाव लड़ा था। खास बात यह है कि ललन सिंह ने ही उन्हें बड़ी शिकस्त दी थी। हालांकि 2022 में हुए विधानसभा के उपचुनाव में नीलम देवी को आरजेडी के टिकट पर चुनाव लड़ी थी, तब ललन सिंह ने उनके समर्थन में प्रचार किया था। उस वक्त जदयू और आरजेडी का गठबंधन था। वहीं दूसरी ओर ये सीट इसलिए चर्चाओं में आया था क्योंकि आरजेडी ने बाहुबली अशोक महतो की पत्नी अनीता देवी को टिकट दे दिया था। अशोक महतो के नाम कई नरसंहार दर्ज हैं। आईपीएस ऑफिसर अमित लोढ़ा की किताब पर आधारित नेटफ्लिक्स की web series Khakee the Bihar chapter में एक कुख्यात अपराधी चंदन महतो को दिखाया गया है, जिस पर जेल ब्रेक करने से लेकर कई लोगों की हत्या का आरोप था। वेब सीरीज का चंदन महतो रियल लाइफ में अशोक महतो है। सत्रह वर्षों की सजा काटकर अशोक महतो 10 दिसंबर 2023 को जेल से बाहर आया है। बताया जाता है कि लालू यादव की सलाह पर उन्होंने जेल से आने के बाद बासठ साल की उम्र में अनीता से शादी कर ली। मुंगेर लोकसभा में अगड़ा बनाम पिछड़ा की लड़ाई बनाने के लिए ही आरजेडी ने अशोक महतो को महतो के चेहरे को सामने लाया है। अशोक कुर्मी हैं और अनीता धानुक है। इसके साथ राजद का माई यानी मुस्लिम यादव समीकरण ललन सिंह को यहां पर टक्कर देने के लिए जो है वो एक रणनीति बनाई गई है। चलिए आज के वीडियो में समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर Munger loksabha seat का जातिगत समीकरण क्या है, यहाँ के पिछले दो लोकसभा और विधानसभा चुनाव में किसे सफलता मिली, इसके बारे में थोड़ा डिटेल्स में जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन सबसे पहले यहाँ के राजनीतिक इतिहास के बारे में बात कर लेते हैं। साल उन्नीस सौ बावन के चुनाव में मुंगेर चार लोकसभा सीटों में बटा हुआ था। यहां से प्रत्याशी सांसद मथुरा प्रसाद मिश्र, सुरेश चंद्र मिश्र बनारसी, पीडी सिन्हा और नयन तारा चुनाव जीते। चारों ही कांग्रेस के प्रत्याशी थे। उन्नीस सौ सत्तावन के चुनाव में दो सांसद चुनाव जीत कर आए, लेकिन उन्नीस सौ सड़सठ के चुनाव में यहां सभी को मिलाकर एक कर दिया गया और Munger loksabha seat एक हो गई। उन्नीस सौ इकहत्तर के चुनाव में कांग्रेस के देवनंदन प्रसाद यादव, उन्नीस सौ सत्तर के चुनाव में जनता पार्टी के श्रीकृष्ण सिंह, उन्नीस सौ अस्सी और उन्नीस सौ चौरासी में कांग्रेस के देवनंदन प्रसाद यादव, उन्नीस सौ नवासी में धनराज सिंह जनता पार्टी से, उन्नीस सौ इक्यानवे और छियानवे ब्रह्मानंद मंडल चुनाव जीते थे। उन्नीस सौ अट्ठानवे में राष्ट्रीय जनता दल, उन्नीस सौ निन्यानवे में जनता दल यूनाइटेड और दो हज़ार चार में राष्ट्रीय जनता दल, दो हज़ार नौ में जनता दल यूनाइटेड और दो हज़ार चौदह में लोक जनशक्ति पार्टी के प्रत्याशी यहां से चुनाव जीते। दो हज़ार उन्नीस के चुनाव को ललन सिंह ने जदयू के टिकट पर लड़ा था और जीत हासिल की थी। आपको बता दें कि साल 2008 में हुए नए परिसीमन के बाद मुंगेर संसदीय क्षेत्र का स्वरूप पूरी तरह बदल गया। ये परिसीमन में मुंगेर संसदीय क्षेत्र में लखीसराय जिले के लखीसराय व सूरीगढ़ा विधानसभा क्षेत्र के साथ ही पटना जिले के बाढ़ व मोकामा को भी इसमें शामिल किया गया। ऐसे में इस क्षेत्र में जातीय समीकरण भी बदल गया है। इस क्षेत्र में जहां सर्वाधिक भूमिहार मतदाता शामिल हो गए हैं तो वहीं अति पिछड़ा का भी बड़ा वोट बैंक यहाँ पर जुड़ गया है। नई परिसीमन के बाद से ही इस सीट को लेकर इस सीट पर लगातार भूमिहार समाज से ही सांसद बनते रहे हैं। परिसीमन के बाद से ही ललन सिंह ने मुंगेर संसदीय क्षेत्र को अपना राजनीतिक ठिकाना बना लिया है। 2009 में वे यहां से पहली बार सांसद बने थे। उसके बाद से अब तक वे तीनों संसदीय चुनाव में lalan singh Munger सीट पर पूरी मजबूती के साथ यहां से लड़े हैं और दो बार अपनी जीत भी दर्ज करा चुके हैं। खास बात यह है कि ललन सिंह को तभी जीत मिली है जब वे एनडीए के उम्मीदवार रहे हैं। 2014 के लोकसभा चुनाव में जब एनडीए ने राज्य के बाहुबली नेता सूरज भान सिंह की पत्नी वीणा देवी को अपना उम्मीदवार बनाया था तो ललन सिंह को यहां पर पराजय का सामना करना पड़ा था। तो चलिए अब यहाँ के पिछले दो लोकसभा चुनाव के परिणाम को थोड़ा डिटेल्स में जानने की कोशिश करते हैं। 2014 के लोकसभा चुनाव के रिजल्ट की बात करें तो जेडीयू की तरफ से ललन सिंह यहां से उम्मीदवार थे। आरजेडी ने प्रगति मेहता को अपना उम्मीदवार बनाया था, एलजेपी ने वीणा देवी को अपना उम्मीदवार बनाया था और वहीं एसएचएस से अशोक कुमार सिंह भी यहां से चुनाव लड़ रहे थे। जदयू के ललन सिंह को यहां पर दो लाख तैंतालीस हजार से के करीब वोट मिला था। उन्हें टोटल जो है 27.1 प्रतिशत जो वोट शेयर है वो मिला था। वहीं आरजेडी की प्रगति मेहता को एक लाख बेरासी हज़ार से अधिक वोट मिले थे और उन्हें 20.4 प्रतिशत वोट मिला था। वहीं एलजेपी के वीणा देवी को यहाँ पर जो है वो तीन लाख बावन हज़ार से अधिक वोट मिला और उन्हें उनचालीस पॉइंट तीन परसेंट जो है वो वोट शेयर मिला था। अगर बात करें कि यहाँ पर वीणा देवी को कितने मतों से जीत मिला तो वीणा देवी को यहाँ पर लगभग एक लाख से अधिक वोटों से जो है वो जीत मिला था और लगभग उनकी जीत का जो अंतर था वो 12.1 परसेंट से ज़्यादा का था। एलजेपी को 2014 के लोकसभा चुनाव में सभी छः विधानसभाओं में जो है वो लीड मिली। तो साफ तौर पर आप देख सकते हैं कि 2014 के के जो लोकसभा चुनाव में यहाँ पर जो है मोदी लहर का जो है वो साफ साफ देखने को मिला और और एलजेपी के कैंडिडेट को यहाँ पर एनडीए के कैंडिडेट को जीत मिली। अगर बूथ वाइज देखा जाए कि कितने बूथ पोलिंग बूथ पर किस पार्टी को यहाँ पर लीड मिला था तो 2014 के पोलिंग बूथ के हिसाब से देखा जाए तो जदयू को यहाँ पर 27.9 परसेंट पोलिंग बूथों पर लीड मिला था। वहीं आरजेडी को 19.6 परसेंट पोलिंग बूथ पर लीड मिला था और एलजेपी के कैंडिडेट को बावन पॉइंट पाँच प्रतिशत पोलिंग बूथ पर जो है यहाँ पर वो उन्हें जो है लीड देखने को मिला था। अगर आप बात 2019 के लोकसभा चुनाव की करते हैं तो इस चुनाव में बीजेपी और जेडीयू मिलकर चुनाव लड़ रही थी, तो वहीं एन आईएनसी यहाँ पर कांग्रेस की तरफ से जो है यहाँ पर चुनाव लड़ाया गया था, कांग्रेस ने अपना उम्मीदवार बनाया था। तो जदयू की तरफ से यहाँ पर राजीव रंजन उर्फ ललन सिंह चुनाव लड़ रहे थे, जिन्हें इस चुनाव में पाँच लाख पच्चीस हज़ार से अधिक वोट मिले। वहीं कांग्रेस के कैंडिडेट नीलम देवी यानी anant singh की पत्नी चुनाव लड़ रही थी, उन्हें तीन लाख उनसठ हज़ार के करीब वोट मिला। अगर वोट शेयर के हिसाब से देखा जाए तो ललन सिंह को इक्यावन परसेंट वोट मिले, वहीं इंडिपेंडेंट वहीं कांग्रेस के कैंडिडेट को यहाँ पर चौंतीस पॉइंट आठ परसेंट वोट मिला। और अगर विधानसभा वाइज देखा जाए तो यहाँ पर इस चुनाव में में कांग्रेस के उम्मीदवार को सिर्फ एक विधानसभा सीट में मोकामा में जो है वो लीड मिली। वहीं जदयू यहाँ पर पाँच विधान विधानसभा सीट में जो है वो लीड लेने में सफल रही और जदयू को यहाँ पर लगभग एक लाख छियासठ हज़ार से अधिक वोटों से जो है वो जीत मिली। यानी अगर हम इसको बूथ वाइज देखें कि किन किनको किस बूथ पर कितना ज़्यादा लीड मिला, मतलब बूथ वाइज कौन जो है वो लीड करता है, तो कांग्रेस यहाँ पर जो है बत्तीस पॉइंट सात परसेंट बूथों पर जो है वो आगे रही। वहीं जदयू के ललन सिंह जो है सड़सठ सड़सठ यानी sixty seven point three percent बूथों पर जो है वो आगे रहे। तो आप दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव का परिणाम जो है यहाँ देख सकते हैं। अब हम आपको यहाँ के दो हज़ार बीस के विधानसभा चुनाव के परिणाम के बारे में भी बता देते हैं कि यहाँ पर किस पार्टी को जो है वो सफलता मिली। यहाँ के छः विधानसभा क्षेत्रों में बीजेपी को यहाँ पर तीन विधानसभा क्षेत्र में सफलता मिलती है दो हज़ार बीस के चुनाव में। उसके बाद कांग्रेस को यहाँ पर एक विधानसभा सीट में सफलता मिलती है और वहीं आरजेडी को दो विधानसभा क्षेत्रों में जो है यहाँ पर सफलता देखने को मिलती है। दोस्तों अब आपको मुंगेर लोकसभा क्षेत्र के जातिगत समीकरण के बारे में बता देते हैं। अगर मुंगेर लोकसभा क्षेत्र के जातिगत समीकरण की बात करें तो यहाँ पर चाणक्य डॉट कॉम जो है एक वेबसाइट है, उनके अनुसार यहाँ पर टाइटल वाइज जो है कुछ आंकड़े आ, सामने आते हैं कि किस टाइटल लगाने वाले को कित, कितना परसेंट यहाँ पर जो है वो वोट शेयर है। तो यहाँ पर सिंह टाइटल लगाने वालों की जो संख्या है वो तेरह पॉइंट सात परसेंट है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सिंह टाइटल कौन सी जाति के लोग लगाते हैं। वहीं यादव टाइटल लगाने वाले की संख्या जो है यहाँ पर दस पॉइंट पाँच प्रतिशत के करीब करीब मानी जाती है। वहीं कुमार टाइटल लगाने वालों की संख्या सात पॉइंट छः परसेंट, महतो टाइटल लगाने वालों की संख्या यहाँ पर छः पॉइंट आठ परसेंट, पासवान टाइटल लगाने वालों की संख्या जो है छः परसेंट है, मंडल टाइटल लगाने वालों की संख्या यहाँ पर पाँच पॉइंट तीन परसेंट, मुस्लिम टाइटल मुस्लिम यहाँ पर लगभग पाँच पॉइंट एक परसेंट, राम टाइटल लगाने वालों की संख्या जो है तीन पॉइंट छः परसेंट, प्रसाद टाइटल लगाने वालों की संख्या तीन पॉइंट एक परसेंट, मांझी टाइटल लगाने वालों की संख्या दो पॉइंट आठ परसेंट, सौ टाइटल लगाने वालों की संख्या दो पॉइंट सात परसेंट, शर्मा टाइटल लगाने वालों की संख्या दो पॉइंट पाँच परसेंट, दास टाइटल लगाने वालों की संख्या दो पॉइंट तीन परसेंट, शाह टाइटल लगाने वालों की संख्या one point nine percent, Rai title लगाने वालों की संख्या one point आठ परसेंट, चौधरी टाइटल लगाने वालों की संख्या one पॉइंट आठ परसेंट, ठाकुर टाइटल लगाने वालों की संख्या one point six percent, पंडित टाइटल लगाने वालों की संख्या वन पॉइंट फोर परसेंट है। तो आप इससे जो है कुल मिलाकर ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यहाँ पर किस जाति के कितने वोटर हैं। और अगर दलित वोटर की बात करें पार्टिकुलरली तो यहाँ पर लगभग पंद्रह प्रतिशत जो है वह यहाँ पर दलित वोटर हैं। तो आप कह सकते हैं कि इस सीट पर मोटा माटी जो है भूमिहार वोटर्स और सवर्ण वोटर्स जो है वो अच्छी खासी संख्या में है। इसके साथ साथ यहाँ पर मुस्लिम वोटर्स, यादव वोटर्स भी अच्छी खासी संख्या में, वहीं पिछड़ी जातियों के वोटर्स और ख़ास करके अति पिछड़ी जातियों के वोटर्स की संख्या जो है यहाँ पर वो ठीक ठीक जो है वो संख्या में है।
इसके अलावा इस सीट पर कुर्मी कोयरी और धानुक वोटर्स की संख्या भी अच्छी खासी तादाद में मौजूद है। तो चलिए अब कंक्लूजन पर आते हैं कि कौन जीतेगा मुंगेर। अगर Munger loksabha seat की बात करें तो यहाँ से ललन सिंह चुनाव लड़ रहे हैं और पिछले आ, पिछली बार भी वो यहाँ से दो बार से यहाँ पर चुनाव जीतने में कामयाब रहे हैं। उनके साथ यहाँ पर एंटी इनकम्बेंसी हो सकता है, लेकिन इसके साथ साथ इस चुनाव में यहाँ देखने को मिल रहा है कि ये चुनाव अगड़ा बनाम पिछड़ा करने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि जब से यहाँ पर अशोक महतो को की पत्नी को यहाँ से उम्मीदवार बनाया गया है तो वो निश्चित रूप से उनका जो ध्यान है वो पिछड़ा वोटर की तरफ है, क्योंकि यहाँ पर आरजेडी की जो स्ट्रेटजी है वो ये है कि आरजेडी यहाँ पर पिछड़ा वोटर्स को अपने साथ जोड़ने में कामयाब हो सके, क्योंकि जो कुमारी अनीता हैं और और अशोक महतो, इन लोगों का जो है धानुक वोटर्स और कुर्मी कोरी वोटर्स पर जो है वो पकड़ मानी जाती है, क्योंकि ये लोग जो है इसी कास्ट से बिलोंग करते हैं। लेकिन इसके साथ साथ यहाँ इंटरेस्टिंग बात ये है कि कुर्मी कोयरी वोटर्स या धानुक वोटर्स का जो झुकाव है आमतौर पर जदयू की तरफ देखा जाता है, तो इसलिए इनके, क्योंकि नीतीश कुमार भी कुर्मी समुदाय से आते हैं तो उनका झुकाव मेनली उस तरफ देखा जाता है। लेकिन यहाँ आरजेडी की स्ट्रेटजी यही है कि कुर्मी कोयरी वोट को अपने तरफ लाया जाए एक पिछड़े वर्ग से उम्मीदवार को बना करके, और इसी कारण जो है कुमारी अनीता को यहाँ से उम्मीदवार बनाया गया। और इसके साथ साथ यहाँ पे मुस्लिम यादव वोटों का जो है समीकरण को ऐड किया जाए तो इससे उन्हें फ़ायदा देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पर देखने वाली बात तो ये होगी कि क्या ललन सिंह जो है यहाँ पर क्या वो कुर्मी कोयरी वोट नहीं जोड़ पाते हैं, क्या नीतीश कुमार का जो प्रभाव है वहाँ नहीं देखने को मिलता है। अगर नहीं देखने को मिलता है तो उनके लिए ये सीट मुश्किल हो सकती है। लेकिन यहाँ पर अच्छी खासी संख्या में जो है सवर्ण वोटर और भूमिहार वोटर्स की भी संख्या है। बाकी आप क्या सोचते हैं कि kon jitega munger, किसका पलड़ा भारी है, अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।